हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम थोड़ा सा pointers पढ़ते हैं। और अभी पॉइंटर का कॉन्सेप्ट तो बहुत बड़ा होता है। pointers को हम वेरिएबल्स के साथ यूज़ कर सकते हैं, है ना। जब हम स्ट्रक्चर या क्लास पढ़ेंगे आगे तो उसके साथ भी हम पॉइंटर को यूज़ कर सकते हैं। पॉइंटर को हम अरे के साथ भी यूज़ करते हैं। तो अभी क्योंकि हमने स्ट्रक्चर, क्लास या अरेज तो आपको पढ़ाया नहीं है, तो अभी हम लोग बेसिक पॉइंटर सीखने वाले हैं। ओके, तो pointers को हम किस तरह से वेरिएबल्स के साथ में यूज़ करते हैं वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर करता क्या हूँ कि मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, लेट से एक्स नाम से, और उसमें हमने फाइव रख लिया। तो देखिए होता क्या है कि जब भी कोई वेरिएबल हम बनाते हैं तो उसे क्या होता है, उसे हमारे रैम में जगह मिलती है। अब रैम में क्या होता है, रैम एक तरह से आप समझिए कि वो लोकेशन है। रैम के में बहुत सारे लोकेशन है, बहुत सारे आप एक तरह से घर समझिए, और हमारे एक्स को उन्हीं लोकेशन में से किसी लोकेशन पर क्या होगा, मेमोरी मिल जाएगी हमारे वेरिएबल को, है ना। तो क्या होता है, जब भी हम वेरिएबल बनाते हैं, जैसे हमने यहाँ पर बनाया एक्स नाम का वेरिएबल, उसमें हमने फाइव रख दिया, तो हमारी मेमोरी में क्या हुआ, एक एक्स वेरिएबल इस तरह से बना। अब क्योंकि ये हमारी मेमोरी है, रैम है, तो एक लोकेशन होगा, तो उसका ये एड्रेस है। एड्रेस मतलब लोकेशन। तो ये एक्स वेरिएबल यहाँ पर बना। अभी आपको सिर्फ ये देखना है, जहाँ मैं बता रहा हूँ, ये एक्स नाम का वेरिएबल बना, उसका जो एड्रेस है यानी कि जो लोकेशन है वो वन थाउजेंड है, हमने एज्यूम कर लिया है। एक्चुअल में जो इसका एड्रेस होगा वो कुछ और हो सकता है, ठीक है, वो हम देखेंगे क्या होता है। तो हमने एज्यूम कर लिया कि इस वन थाउजेंड लोकेशन पर हमारे इस एक्स वेरिएबल को मेमोरी मिल गई, जिसमें हमने फाइव को रखा है, तो फाइव चला गया। तो अभी ये जो ब्लॉक बना इसका एक नाम है, है ना, वो ब्लॉक है जिसका हमने नाम रखा है एक्स, और उसमें वैल्यू हमने रखी है फाइव, और उसका एड्रेस क्या है, लोकेशन क्या है, वन थाउजेंड है। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर सिंपली मैं वैल्यू को क्या करता हूँ, प्रिंट करता हूँ एक्स को, ओके। और मैं यहाँ पर लाइन चेंज कर लेता हूँ। तो लाइन चेंज करने के लिए मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पर इंड एल, ये एक मैनिपुलेटर है। अगर आपको इंड एल यूज नहीं करना है तो आप सी स्टाइल में यूज कर लीजिए back slash N, okay. Otherwise simply आपको क्या करना है, इंड एल लिख देना है, तो ये लाइन चेंज कर देगा। ये मैनिपुलेटर है, हम आगे सीखेंगे मैनिपुलेटर क्या होते हैं, और कई सारे मैनिपुलेटर्स होते हैं। तो बेसिकली हमने यहाँ पर इंड एल यूज़ कर लिया है, तो ये लाइन चेंज कर देगा। तो हमने क्या किया, एक्स की वैल्यू को प्रिंट कर दिया, तो क्या होगा, फाइव प्रिंट हो जाएगा। तो हमने क्या किया कि हमने ये फाइव को प्रिंट किया, यानी कि जो वैल्यू हमने इस लोकेशन पर रखी है उसको हमने प्रिंट किया। तो किस तरह से हमने प्रिंट किया, एक्स का यूज करके, यानी कि हमने इस लोकेशन को जो नाम दिया है एक्स, उसका यूज करके हमने इस वैल्यू को जो फाइव है उसको प्रिंट किया है।
तो हमने यहाँ पर क्या किया, नाम का यूज किया है वैल्यू को प्रिंट करने के लिए। लेकिन यहाँ पर आपको पता है कि इस ब्लॉक का कुछ ना कुछ एड्रेस होगा, तो अगर इसका एड्रेस है तो हम एड्रेस का भी यूज करके इस वैल्यू को प्रिंट कर सकते हैं। तो जब भी हम वेरिएबल बनाते हैं, या तो हम उस वेरिएबल का नाम यूज करके वैल्यू को एक्सेस करें, या अगर मुझे एड्रेस पता चल जाए तो हम एड्रेस का भी यूज करके इस वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। और यहीं पर पॉइंटर का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हो जाता है। तो हम लोग करते क्या हैं, यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर हमने क्या किया, फाइव प्रिंट हो जाएगा इस तरह से। अब हम लोग क्या करेंगे कि देखिए, हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर जो वेरिएबल हमने एक्स बनाया, इसका कुछ एड्रेस होगा। तो अगर एड्रेस है तो मुझे अगर वो एड्रेस स्टोर करना है, तो अगर स्टोर करना है तो फिर से मुझे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि प्रोग्रामिंग में अगर मुझे कुछ भी स्टोर करना है तो मुझे मेमोरी एलोकेट करना पड़ेगा। मेमोरी एलोकेट करना पड़ेगा मतलब वेरिएबल बनाने पड़ेंगे, है ना। तो अगर मैं चाहता हूँ कि जो एक्स का एड्रेस है, कुछ भी हो सकता है, उसको मैं स्टोर करूँ, तो उसके लिए मुझे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो लेट्स से मैं एक यहाँ पर वेरिएबल बनाता हूँ p, और मैं p में क्या करूँगा, इस x का एड्रेस रख लूँगा। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कि x में हमने क्या रखा है, फाइव रखा है, x में हमने कोई एड्रेस नहीं रखा, और उसी तरह से हमने वेरिएबल p बना दिया। तो इस x और p में डिफरेंस क्या है, है ना, क्योंकि p में तो हम वैल्यू रख रहे हैं, लेकिन x में मैं क्या रख रहा हूँ, वैल्यू रख रहा हूँ, लेकिन मैं p में क्या बोल रहा हूँ कि मैं p में वैल्यू नहीं रखूँगा, मैं p में एड्रेस रखना चाहता हूँ। तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, इस p के पहले एक स्टार सिंबल इस तरह से लगा देना पड़ता है। तो क्या है, यहाँ पर जो हमने p variable बनाया ये एक पॉइंटर वेरिएबल है। आप इस तरह से समझिए कि जो p है वो वेरिएबल तो है ही, लेकिन एक पॉइंटर वेरिएबल है। अब अगर हमने इस तरह से वेरिएबल डिक्लेयर किया स्टार p, यानी कि एक पॉइंटर वेरिएबल हमने बनाया है, आप कितने भी इस तरह से स्टार क्यू स्टार आर लगा करके पॉइंटर बना सकते हैं, जैसे वेरिएबल बनाते हैं। वेरिएबल बनाते समय आप सिंपली नेम लिखते हैं, लेकिन जब आप पॉइंटर बनाएंगे तो स्टार लगाएंगे उसके पहले, स्टार पी क्यू, है ना। तो फिलहाल तो मुझे एक ही वेरिएबल चाहिए, तो मैं क्या काम करता हूँ, मैं पॉइंटर चाहिए तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ। तो मैं यहाँ से दो हटा देता हूँ। तो हमने क्या किया कि हमने एक पॉइंटर वेरिएबल बना लिया है। अब मुझे क्या करना है कि ये जो पॉइंटर वेरिएबल है इसमें मुझे इस x का जो है वो एड्रेस रखना है। तो सबसे पहले मुझे x का एड्रेस चाहिए, तो मुझे x का एड्रेस मिलेगा कैसे? तो अगर आपको किसी भी वेरिएबल का एड्रेस चाहिए तो उसके लिए एक ऑपरेटर यूज करना पड़ता है, और वो ऑपरेटर क्या है, वो ऑपरेटर है एम परसेंट ऑपरेटर। यहाँ पर ये एंड का जो सिंबल आप देख रहे हैं इसे बोला जाता है एम परसेंट ऑपरेटर, और इस ऑपरेटर का हम यूज़ करके किसी भी वेरिएबल के एड्रेस को गेट कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे x का एड्रेस चाहिए, तो मुझे लिखना पड़ेगा एड्रेस ऑफ x, यानी कि इक्वल टू मैं लगा रहा हूँ क्योंकि मुझे p में रखना है x का एड्रेस, तो मैं लिखूंगा एड्रेस ऑफ x। इसका मतलब जो भी x का एड्रेस होगा मेमोरी में, जहाँ भी जिस भी लोकेशन पर हमारे x को मेमोरी मिली होगी, उसका एड्रेस कहाँ चला जाएगा, p में चला जाएगा। तो जो ऑर्डिनरी वेरिएबल है, नॉर्मल वेरिएबल और पॉइंटर वेरिएबल में आप डिफरेंस समझिए, है ना। अब अगर मुझे x का एड्रेस प्रिंट करना है तो मैं यहाँ पर सी आउट लगा के एड्रेस ऑफ x इस तरह से मैं प्रिंट भी कर सकता हूँ, इस तरह से, है ना। हमने एड्रेस ऑफ x को प्रिंट कर दिया, x को प्रिंट नहीं किया, एड्रेस ऑफ x को प्रिंट किया, तो क्या होगा, x का जो भी एड्रेस होगा वो प्रिंट हो जाएगा। और हमने p में x का एड्रेस रखा है, तो अगर मैं सी आउट करूं, p को प्रिंट करूं, है ना, क्योंकि p में भी तो हमने x का एड्रेस रखा है, तो अगर मैं p को प्रिंट करूं या एड्रेस ऑफ x print करूं, दोनों चीज़ें सेम आने वाली हैं, है ना। सबसे पहले मैं इसको रन करता हूं एक बार प्रोग्राम को। तो यहाँ पर देखिए पहले x की वैल्यू फाइव प्रिंट है, फिर ये एड्रेस प्रिंट है। एक बार एड्रेस ऑफ x का यूज करके प्रिंट है और एक बार p का हमने यूज किया है। और ये देखिए दोनों ये चीज़ें सेम है और यही है हमारे x variable का लोकेशन जहाँ पर उसको मेमोरी मिली है। ठीक है, तो आपको इतना समझ में आया। अब मैं बात करता हूँ कि अभी हमने आपको बताया कि जब भी हम कोई वेरिएबल बनाते हैं तो उसका एड्रेस होता है। तो अगर मुझे ये वैल्यू को, अच्छा डायग्राम से भी आप समझिए कि जैसे ही हमने p में x का एड्रेस रखा तो क्या होता है, आप इस तरह समझिए, p एक वेरिएबल बना लेकिन ये पॉइंटर वेरिएबल है। ये वेरिएबल बनाया है, इसका भी कुछ एड्रेस होगा, है ना, इसका भी कुछ एड्रेस होगा, लेकिन इसमें एज अ वैल्यू क्या जाएगा, एज अ वैल्यू इस x का एड्रेस जाएगा। तो x का एड्रेस क्या हमने एज्यूम किया था वन थाउजेंड, तो इसमें वन थाउजेंड चला जाएगा। तो p एक पॉइंटर वेरिएबल है जिसमें x का एड्रेस है वन थाउजेंड। तो यहाँ पर देखिए हमने x का एड्रेस अगर एज्यूम किया था वन थाउजेंड, इसीलिए हमने p में as a content as a value one thousand दिखाया है यहाँ पर। और जब भी हम x का वेरिएबल क्या, x variable का एड्रेस हमने p में रखा तो p x को पॉइंट कर रहा है। हम लोग ऐसे पढ़ते हैं, ऐसे बोलते हैं, क्योंकि हमने x का एड्रेस p में रखा तो p, p एक पॉइंटर है जो x को पॉइंट कर रहा है। ऐसे आपको बोलना है कि p एक पॉइंटर है जो x को पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब कि x का एड्रेस p में है, है ना। और p खुद भी एक वेरिएबल है, चाहे वो ऑर्डिनरी वेरिएबल हो या पॉइंटर वेरिएबल हो, वेरिएबल है तो उसको मेमोरी मिलेगी तो उसका भी एड्रेस होगा कुछ ना कुछ। इसीलिए हमने यहाँ पर देखिए टू थाउजेंड दिखाया है, है ना। तो यहाँ पर ऐसा समझिए आप। फिर मैं आपको क्या बता रहा था यहाँ पर कि अब हम वैल्यू की बात करते हैं कि जब भी हमने वेरिएबल बनाया तो अगर मुझे उसकी वैल्यू को प्रिंट करना है तो हमने x का यूज़ किया, यानी कि वेरिएबल के नाम को यूज़ करके वैल्यू को प्रिंट किया, और ऐसा तो हम करते भी आ रहे हैं। लेकिन अगर मुझे इस एड्रेस का यूज़ करके अगर ये फाइव को प्रिंट करना हो तो किस तरह से हम करेंगे? तो क्या करना पड़ता है मुझे कि जो ये पी पॉइंटर हमने बनाया, पी पॉइंटर हमने बनाया, इसमें क्या है, x का एड्रेस है। तो अगर मुझे x की वैल्यू चाहिए p का यूज़, तो अगर मुझे x की वैल्यू चाहिए p का यूज़ करके, तो p में जो कंटेंट है, यानी p में जो कंटेंट है, वैल्यू है, उसकी मुझे डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी। हमने क्या कहा, डी रेफरेंसिंग। डी रेफरेंसिंग का मतलब हम कैसे करते हैं, इस पॉइंटर की अगर मुझे डी रेफरेंसिंग करनी है तो इस पॉइंटर के पहले हम क्या लगा देंगे, स्टार पी, है ना। देखिए जब मैं वेरिएबल पी पॉइंटर को डिक्लेयर कर रहा था तो स्टार पी लगा के डिक्लेयर किया, और जब मुझे उसकी डी रेफरेंसिंग करनी है तो स्टार पी ही मैं लगाऊंगा, है ना। तो क्या होगा कि अभी एक्स का एड्रेस पी में है, तो पी में क्या है, वन थाउजेंड। तो अगर मैं इस लोकेशन का ये जो वन थाउजेंड एड्रेस है, अगर मैं इसकी डी रेफरेंसिंग कर दूं तो हमें ये वैल्यू जो फाइव है वो मिल जाएगी। देखिए पी का मतलब पी में क्या कंटेंट है, देखिए जब भी हम वेरिएबल का नाम यूज करते हैं मतलब वेरिएबल में जो वैल्यू है, वेरिएबल में वैल्यू क्या है, वेरिएबल में अभी वैल्यू है क्या, वन थाउजेंड। और अगर ये वन थाउजेंड वैल्यू नहीं बल्कि एड्रेस है, और अगर मैं एड्रेस की डी रेफरेंसिंग कर दूं तो मुझे इस लोकेशन पर जो वैल्यू है वो वैल्यू मिल जाएगी, है ना। तो स्टार पी लिखना ये लिखने के बराबर है। तो आपने यहाँ पर क्या सीखा कि अगर मुझे कोई भी लोकेशन, कोई भी एड्रेस पता हो और अगर उस एड्रेस की मुझे वैल्यू चाहिए तो उसके पहले मुझे क्या लगाना पड़ेगा, स्टार लगाना पड़ेगा। उस एड्रेस की मुझे डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी। आपको बात समझ में आया? अब अगर सिंपल वर्ड में बोलें तो क्योंकि एक्स का एड्रेस पी में है, पी एक्स को पॉइंट कर रहा है, तो अगर मुझे ये फाइव चाहिए तो पी की मुझे डी रेफरेंसिंग यानी कि स्टार पी लिखना पड़ेगा। I hope कि आपको मैं समझा पाया। तो अगर देखिए मुझे वो वैल्यू प्रिंट करनी है अगर, तो मैं लिखूंगा स्टार पी इंड एल, है ना। हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, स्टार पी मैं लिखूंगा। तो जो पी में एड्रेस था हमने क्या किया, उसकी डी रेफरेंसिंग कर दी यहाँ पर। तो आप देखिए कि लास्ट में फाइव प्रिंट हो जाएगा। तो पहले यहाँ फाइव प्रिंट होगा, फिर दो बार एड्रेस प्रिंट होगा और फिर से फाइव प्रिंट होगा।
है ना। ये देखिए यहाँ पर 5 प्रिंट हुआ है। तो आई होप कि आपको ये पॉइंटर का कॉन्सेप्ट इतना समझ में आया है ना। तो एक बार अगर मैं फिर से बोलूँ तो कंक्लूड कर रहा हूँ मैं बात को, ठीक है। तो आपने क्या किया, जिस वेरिएबल का एड्रेस किसी वेरिएबल में है या जिस वेरिएबल का एड्रेस, मान लीजिए आपने किसी वेरिएबल का एड्रेस किसी वेरिएबल में रखना है और अगर आपको उस वेरिएबल की वैल्यू चाहिए तो जिस वेरिएबल में आपने एड्रेस रखा है उस वेरिएबल के पहले, उस पॉइंटर के पहले आपको स्टार लगाना पड़ेगा। स्टार लगाने को हम बोलते हैं डी रेफरेंसिंग करना, है ना। तो अगर आपको किसी भी लोकेशन का, कोई भी लोकेशन आपको पता है, कोई भी एड्रेस पता है और उस एड्रेस की अगर आपको वैल्यू चाहिए तो आपको उस एड्रेस को डी रेफरेंस करना पड़ेगा, उसके पहले स्टार लगाना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, इतना समझ में आने के बाद मैं आपको एक और एक, एक बात पूछता हूँ कि ये पी भी तो एक वेरिएबल है जिसका एड्रेस कहाँ है, क्या है, 2000 है। तो क्या मैं पी का भी एड्रेस पता कर सकता हूँ? बिल्कुल मैं पी का एड्रेस पता कर सकता हूँ। अगर मुझे एड्रेस चाहिए तो सिंपली मैं यही वाला, अ, एड्रेस ऑफ ऑपरेटर यूज करूँगा, है ना। लेकिन इस एक्स की जगह पर मैं पी लिख दूंगा क्योंकि मुझे पी का एड्रेस चाहिए। तो मैंने क्या लिखा, एड्रेस ऑफ पी, तो मुझे पी का एड्रेस मिल जाएगा। आप देख लीजिए यहाँ पर, ये देखिए ये पी का एड्रेस मिला है और देखिए इस एड्रेस से ये डिफरेंट एड्रेस है, है ना। तो मुझे पी का भी एड्रेस मिल गया। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर यार पी का भी कुछ एड्रेस है तो मुझे पी का भी तो एड्रेस किसी वेरिएबल में क्या मैं रख सकता हूँ? बिल्कुल मैं ऐसा कर सकता हूँ क्योंकि ये भी एक एड्रेस है, तो मुझे एक और पॉइंटर बनाना पड़ेगा। लेकिन पी का जो एड्रेस है वो एक पॉइंटर वेरिएबल का एड्रेस है, है ना। देखिए एक्स का एड्रेस सिंपल वाला है, पी का एड्रेस कुछ अलग बात है क्योंकि पी एक पॉइंटर है, तो पॉइंटर का एड्रेस आपको स्टोर करना है। आपने अभी अभी देखा कि हम एक नॉर्मल वेरिएबल का एड्रेस, ऑर्डिनरी वेरिएबल का एड्रेस किस तरह से स्टोर करते हैं, लेकिन अगर आपको पॉइंटर का अगर एड्रेस स्टोर करना है तो आपको फिर से एक पॉइंटर ही बनाना पड़ेगा। देखिए पी एक पॉइंटर है, अगर इसका एड्रेस आपको अगर रखना है, एड्रेस रखना है तो मतलब पॉइंटर बनाना पड़ेगा। लेकिन पॉइंटर हमें एक स्टार वाला बनाना है, दो स्टार वाला बनाना है, उसको समझते हैं तो उसको हम बोलते हैं एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ पॉइंटर। क्या बोलते हैं? एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ पॉइंटर या extended concept of pointer, जो भी बोलें। तो देखिए पी एक पॉइंटर है, तो अगर मुझे पी का एड्रेस रखना है तो मैं एक पॉइंटर बनाता हूँ लेट से क्यू नाम से, लेकिन इस बार मैं डबल स्टार क्यू लिखूंगा। क्यों? क्योंकि देखिए क्योंकि मैं क्यू में एक पॉइंटर का एड्रेस रखने वाला हूँ, है ना। अच्छा, अब एक रूल मैं आपको बताता हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। तो, तो मैं यहाँ पर एक बात बोलता हूँ, उसको आप ध्यान से सुनना। हमने क्या कहा कि, अ, क्या कहा कि, अ, जो pointers हम बनाते हैं वो अपने से एक कम लेवल वाले वेरिएबल का या पॉइंटर का एड्रेस स्टोर कर सकते हैं। लेबल आप यहाँ पर समझिए, मैं कह रहा हूँ कि हमने क्या बोला कि कोई भी पॉइंटर वेरिएबल किसी पॉइंटर या वेरिएबल का एड्रेस रख सकता है जिसका लेबल उससे एक कम हो। अब यहाँ पर जो हमने पी पॉइंटर बनाया था उसका लेबल क्या था, उसका लेबल था वन, क्योंकि उसको डिक्लेयर करते समय हमने एक स्टार लगाया है। एक्स का लेबल क्या है, एक्स, एक्स का लेबल है जीरो, क्योंकि उसको डिक्लेयर करते समय हमने कोई स्टार नहीं लगाया है। आपको ये बात समझ में आया? तो अगर मुझे पी का एड्रेस रखना है तो पी का लेबल है वन, तो मुझे टू लेबल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा। और अगर मुझे टू लेवल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा तो उसके पहले मुझे दो स्टार इस तरह से लगाने पड़ेंगे, इसलिए हमने लगा डबल स्टार क्यू। और अभी इस क्यू में मैं एड्रेस ऑफ पी, पी का एड्रेस मैं रख सकता हूँ, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ समझिए कि जो एक हमने वेरिएबल बनाया है क्यू, ये क्या है, ये एक क्यू वेरिएबल है, ये क्यू है, और इसमें क्या है, पी का एड्रेस। पी का एड्रेस क्या है, टू थाउजेंड, और इसका भी अपना कुछ एड्रेस होगा। लेट्स से इसका एड्रेस है थ्री थाउजेंड, इसका भी अपना कुछ एड्रेस होगा। और अब जो ये क्यू है ये पी को करने लगा है पॉइंट। अब आप यहाँ पर कड़ी समझिए, देखिए किस तरह से ये ऐसे चलता जा रहा है। और क्यू का भी तो कुछ ना कुछ एड्रेस होगा इस क्यू का। अगर मुझे क्यू का एड्रेस स्टोर करना है जो कि थ्री थाउजेंड है, तो मुझे क्यू से एक ज़्यादा लेवल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा। मुझे लिखना पड़ेगा ट्रिपल स्टार आर इस तरह से, और इसमें मैं, अ, लिखना पड़ेगा ट्रिपल स्टार आर, और इसमें मैं क्या लिखूंगा, एड्रेस ऑफ क्यू, इस तरह से मैं रख दूंगा। ये होता है extended concept पॉइंटर का। तो हमने क्या किया, हमने एक और वेरिएबल बनाया है, हमने एक और वेरिएबल बनाया जिस जो क्या है, जिसका नाम है आर। तो इसका नाम क्या है, आर है। इसका भी कुछ एड्रेस होगा, लेट्स से फोर थाउजेंड, ऐसे आप बढ़ते हैं। और आर में क्या होगा, आर में होगा थ्री थाउजेंड जो कि पी का एड्रेस है। और आर क्या कर रहा है, आर इसको पॉइंट कर रहा है। अब आप समझ में, समझ में आपको बात आई क्या हो रहा है। अब अगर मैं कहूँ आपसे कि अगर पी का यूज करके, अब ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, पी का यूज करके अगर आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो आपको पी की डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी, उसके पहले एक स्टार लगाना पड़ेगा। अब क्योंकि ये सारे चीज़ें ऐसे आपस में कनेक्टेड हैं तो मैं क्यू का यूज करके भी एक्स की वैल्यू को प्रिंट कर सकता हूँ।
तो मुझे क्यू की भी डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी, लेकिन उसके पहले मुझे दो स्टार लगाना पड़ेगा। देखिए आपको एक्स की वैल्यू चाहिए, एक्स का लेबल क्या है, जीरो, तो क्यू को लेबल जीरो करने के लिए उसके पहले दो बार आपको स्टार लगाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि जब हमने डिक्लेयर किया था तो उसके पहले टू स्टार लगा के डिक्लेयर किया था, तो उसका लेबल क्या था, टू था। तो जब डी रेफरेंसिंग करनी है तो मतलब आपने लेबल को कम कर दिया, तो क्यू का लेबल है टू, लेकिन आपको जीरो लेबल तक जाना है, तो आपको क्यू की दो बार डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी। और क्यू की दो बार डी रेफरेंसिंग करने का मतलब दो बार स्टार लगाना क्यू का, क्यू के पहले। और अगर आपको आर का यूज़ करके इस एक्स की वैल्यू को प्रिंट करना है तो आर का लेबल क्या है, तीन है। उस क्यों? क्योंकि उसको हमने डिक्लेयर करते समय तीन बार स्टार लगाया था। तो अगर आर का लेबल थ्री है, उसको आपको जीरो लेवल में ले जाना है, तो आर के पहले आपको तीन स्टार लगाना पड़ेगा। तो आर का लेबल, आर को आपने तीन बार उसकी डी रेफरेंसिंग कर दी, तीन बार डी रेफरेंसिंग कर दी, तो उसका लेबल क्या हो गया, जीरो हो गया। अच्छा, अगर आप आर का यूज़ करके एक्स को एक्सेस करना चाहते हैं उसकी वैल्यू को, तो मैं एक श्योर कि ये आपस में इस तरह से कनेक्टेड हूँ, क्योंकि हमने कनेक्शन बनाया है इस तरह से, है ना। तो अब आते हैं यहाँ पर। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ से जो ये सी आउट वगैरह हमने लगाए हैं, मैं इसको हटा रहा हूँ, ठीक। अभी मैं इसको भी हटा दे रहा हूँ। अब यहाँ पर समझिए हमने किया क्या है, है ना। देखिए x एक नॉर्मल वेरिएबल है, इसका लेबल क्या है, जीरो है। तो अगर मुझे उसका एड्रेस रखना है तो मुझे एक लेवल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा। अब पॉइंटर है ये p जिसका लेबल एक है, तो उसका एड्रेस रखने के लिए मुझे दो लेवल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा। और q का लेवल क्या है, टू है, उसका एड्रेस रखने के लिए मुझे तीन लेवल वाला पॉइंटर बनाना पड़ेगा। तो ये आपस में इस तरह से कनेक्टेड हैं। और अब अगर मुझे सी आउट लगाऊं, अगर मैं, थोड़ा अंधेरा हो गया है, मुझे दिख नहीं रहा है कीबोर्ड पे, तो मुझे x को प्रिंट करता हूँ सबसे पहले, तो मैं लिखूंगा इंड एल इस तरह से। अब फिर मैं इसको कॉपी करूँगा। अब मुझे p का यूज़ करके अगर x को प्रिंट करना है तो p का लेवल क्या है, p का लेवल है वन, तो उसको जीरो लेवल में ले जाने के लिए मुझे एक बार स्टार लगाना पड़ेगा, है ना। और अगर x की वैल्यू मुझे प्रिंट करना है, x की वैल्यू मुझे प्रिंट करना है q का यूज़ करके, तो q का लेवल क्या है, टू, तो उसको जीरो लेवल में ले जाने के लिए मुझे उसकी दो बार डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी, है ना। इसी तरह से r का अगर यूज़ करके मुझे वैल्यू प्रिंट करनी हो तो r का लेवल क्या है, r का लेवल है थ्री, तो उसकी मुझे तीन बार डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए अगर ये सारी चीज़ें आपस में कनेक्टेड हैं, मैं प्रोग्राम को रन कर देता हूँ तो चार बार four times five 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 print होना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो प्रिंट हुआ है, है ना। तो इसको हम बोलते हैं extended concept of pointer. तो पॉइंटर के बारे में आपने क्या सीखा कि कोई भी पॉइंटर किसी पॉइंटर या वेरिएबल का जब एड्रेस रखेगा तो वो अपने से एक कम वाले कम अपने से एक कम लेवल वाले वेरिएबल का एड्रेस ही रख पाएगा। और अगर मुझे जिसका एड्रेस हमने रखा है पॉइंटर में, पॉइंटर का यूज़ करके मुझे उसकी वैल्यू चाहिए, तो मुझे उस पॉइंटर का यानी कि एड्रेस का जो भी है उसमें उसकी डी रेफरेंसिंग करनी पड़ती है। और डी रेफरेंसिंग उतनी बार करनी पड़ती है जितने लेवल तक मुझे वैल्यू चाहिए। और अगर इसी को मैं और थोड़ा आगे बढ़ाऊँ, मैं आई होप कि आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, अब यहाँ पर आप देखना मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, ध्यान से देखना है आप। मैंने यहाँ पर प्रिंट किया पी, पी को हमने प्रिंट किया है, ठीक। तो पी में क्या है, एक्स का एड्रेस है, यानी कि मैं एक्स का एड्रेस प्रिंट कर रहा हूँ। अब आप बताइए कि मुझे एक्स का एड्रेस प्रिंट करना है क्यू का यूज करके, तो क्यू का लेवल क्या है, टू, लेकिन उसको किस में ले जाना है, आपको एक लेवल में ले जाना है। तो उसकी आप सिर्फ एक ही बार डी रेफरेंसिंग करेंगे इस तरह से, है ना। और अगर आर का यूज करके, आर का यूज करके आपको एक्स का एड्रेस चाहिए, तो एक्स का एड्रेस कहाँ है, पी में है। पी का लेवल क्या है, वन है। तो आपको आर को एक लेवल तक डी रेफरेंसिंग करनी पड़ेगी, तो यानी कि दो ही स्टार लगाना पड़ेगा, है ना। और इससे पहले मैं क्या प्रिंट कर देता हूँ यहाँ पर, इससे पहले यहाँ पर मैं प्रिंट कर देता हूँ एड्रेस ऑफ एक्स। तो इतना तो समझ में आ रहा है ना आपको। अब देखना एक्स का जो भी एड्रेस होगा ये सारी चीज़ें वही वैल्यू प्रिंट करेंगी। देख लो वही सेम टू सेम प्रिंट है कि नहीं जो एक्स का एड्रेस है, है ना। तो आपको पॉइंटर का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, आई होप कि आ गया होगा। देखिए इतना अच्छे से हमने कोशिश की है कि आपको समझ में आ जाए, एंड आई होप कि आपको आ गया होगा। अब इसी तरह से आप और कुछ आगे बढ़िए, बढ़ाते जाइए, आपको जितना मन उतना करिए यार, पॉइंटर कोई एंड नहीं है। अब पॉइंटर को हम और, और अच्छी तरह सीखेंगे, पॉइंटर को अभी हम और आगे सीखेंगे कि पॉइंटर को हम किस तरह से अरे के साथ में यूज़ करते हैं, हम लोग स्ट्रक्चर के साथ में किस तरह से यूज़ करते हैं, क्लास के साथ में किस तरह से यूज़ करते हैं। तो पॉइंटर का कॉन्सेप्ट अभी आगे हम लोग सीखेंगे, है ना। अच्छा, एक बार आप, मैं फाइनल बात और बोल रहा हूँ यहाँ पर कि जब भी आपने क्या किया है, किसी वेरिएबल का एड्रेस कहीं पर रखा है, मैं इसको हर, हर चीज़ हटा दे रहा हूँ, देखिए, तो क्योंकि आपने एक्स का एड्रेस पी में रखा है तो स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ? बिल्कुल मैं ऐसा बोल सकता हूँ, है ना, बिल्कुल मैं ऐसा बोल सकता हूँ।
है ना। मैं क्या बोल सकता हूँ कि स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है, है ना। और अभी हमने क्या किया था, क्यू में पी का एड्रेस रख दिया था, तो स्टार स्टार क्यू लिखना एक्स लिखने के बराबर है और ट्रिपल स्टार आर लिखना एक्स लिखने के बराबर है। तो याद रखना ये दोनों चीज़ें आपको नीचे वाली अगर नहीं समझ में आई तो भी कोई बात नहीं, लेकिन ये ज़रूर याद रखना कि जब भी आपने किसी वेरिएबल का एड्रेस जैसे यहाँ पर पी में रखा है तो स्टार पी लिखना उस वेरिएबल को लिखने के बराबर है। ये बात बहुत ढंग से सुन लेना आप लोग, स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है, स्टार पी लिखना एक्स लिखने के बराबर है। इस बात पर मैं बहुत जोर देके बोल रहा हूँ, ये बहुत यूज होने वाला है। Thank you so much.